नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसा प्रकल्प के बारे में जो ना सिर्फ भारत का सपना है बल्कि हर भक्त और यात्री का भी सपना है। दोस्तों, आज से लगभग 1200 साल पहले गुरु आदि शंकराचार्य ने देश में हिंदू धर्म को पुनर्जीवित करने के उद्देश्य से चार धाम को जोड़ा था और आज हमारे इंजीनियर्स चारों धाम को रेल से जोड़ के इतिहास के इसी पन्ने को फिर से दोहराने जा रहा है। दोस्तों, ये Char Dham Railway Project सिर्फ एक रेल प्रोजेक्ट नहीं बल्कि भारत के तीर्थ यात्रा को और भी सुविधाजनक बनाने का प्रयास है। क्या आप सोच सकते हैं कि एक दिन आप गंगा, यमुना, Kedarnath और Badrinath जाने के लिए एक ही ट्रेन में सफ़र कर सकेंगे? जी हाँ, ये सपना सच होने जा रहा है। आज हम जानेंगे कैसे Char Dham Railway Project इस सपने को हकीकत में बदलने जा रहा है। दोस्तों, Char Dham Railway Project भारत सरकार और भारतीय रेलवे का एक सपनों का प्रकल्प है। इस प्रोजेक्ट के तहत हरिद्वार, ऋषिकेश और देहरादून को Yamunotri, Gangotri, Kedarnath और Badrinath से जोड़ा जाएगा। चलिए इसके अलग-अलग रूट्स और उनके कंस्ट्रक्शन के बारे में डिटेल में जानते हैं। दोस्तों, Char Dham Railway Project को कई चरणों में बनाया जाएगा और इसका पहला चरण है ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन। दोस्तों, ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल लाइन यह पहला रूट है जो इस प्रोजेक्ट के तहत तैयार हो रहा है और पहला रेलवे स्टेशन योगनगरी ऋषिकेश बन चुका है और टनल्स और ब्रिजेस का काम तेजी से चल रहा है। दोस्तों, ये रूट 2024 के अंत तक कंप्लीट हो जाएगा और 2025 में टूरिस्ट के लिए खुल जाएगा। इस प्रोजेक्ट का अगला रूट है दोईवाला देहरादून उत्तरकाशी मनेरी Gangotri रेलवे। ये 131 किलोमीटर लंबा रूट है जो दोईवाला से शुरू होकर मनेरी में ख़त्म होगा। यहाँ से आप लोकल ट्रांसपोर्ट लेकर Gangotri पहुँच सकते हैं। दोस्तों, इसी रूट में उत्तरकाशी से Yamunotri को जोड़ा जाएगा। उत्तरकाशी पालर Yamunotri रेलवे ये 22 किलोमीटर लंबा रूट है जो उत्तरकाशी से शुरू होकर पालर रेलवे स्टेशन में ख़त्म होगा। दोस्तों, अगर बात करें ईस्टर्न लाइन की तो ये योगनगरी ऋषिकेश से शुरू होकर कर्णप्रयाग तक जाएगी। उसके बाद साइकत होते हुए सोनप्रयाग रेलवे स्टेशन तक जाएगी। दोस्तों, ये 99 किलोमीटर लंबा रूट है जो कर्णप्रयाग से शुरू होकर Kedarnath से 18 किलोमीटर पहले सोनप्रयाग में ख़त्म होगा। दोस्तों, इस रूट पर भी कंस्ट्रक्शन तेज़ी से चल रहा है। इसके बाद Badrinath के लिए इसी रेलवे लाइन के साइकौत से जोशीमठ तक एक रेलवे लाइन जानी थी, पर दोस्तों जोशीमठ में हाल ही में लैंडस्लाइड के कारण इस प्रोजेक्ट को रोक दिया गया है। दोस्तों, अब इसका अगला स्टेशन जोशीमठ से पहले पीपलकोटी रेलवे स्टेशन होगा। यहाँ से आप लोकल ट्रांसपोर्टेशन के ज़रिए Badrinath का सफ़र कर पाएंगे।
दोस्तों, अब बात करते हैं इस प्रोजेक्ट के फ़ायदों के बारे में। ये रेलवे लाइन सिर्फ चार धामों तक पहुंच को आसान नहीं बनाएगी, बल्कि इसके और भी काफ़ी सारे strategic importance है। ये रेलवे लाइन बनने के बाद भारत चाइना सीमा रेलवे के ज़रिए शेष भारत के और करीब हो जाएगी। दिल्ली से सीमावर्ती सेना स्टेशन तक पहुंच में कम समय लगेगा और पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन का सुरक्षित और तेज़ तरीका उपलब्ध होगा। तो दोस्तों, ये थी Char Dham Railway Project की पूरी कहानी। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, share करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही साथ अपनी राय कमेंट में ज़रूर दें।